उम्मीद का दरिया हो सब्र का बांध हो, उम्मीद का दरिया हो सब्र का बांध हो, हर मंजिल मिल जाएगी अगर मेरे साईनाथ का साथ हो। ओम साई राम, नमस्कार, प्रणाम। मैं सचिन माधव सुपेकर आप सभी का Sai Ke Diwane चैनल पर एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूँ। बाबा कहते हैं, मुझे सदा जीवित ही जानो, अनुभव करो, सत्य पहचानो। जितने दुनिया में साईं भक्त और उन साईं भक्तों के जीवन के जितने प्रसंग, उतने ही बेजोड़ और बेमिसाल अनुभव। बाबा की उतनी ही असीम अनुपम लीलाएं हमें बारंबार सुनने को मिलती है, देखने को मिलती है और बाबा पर हमारी श्रद्धा और अधिक गहराती जाती है। आज मैं आपको मुंबई की साईं भक्त श्रीमती नंदिनी कांबले जी का अनुभव सुनाने वाला हूँ। यह अनुभव उन्होंने साई प्रसाद मैगजीन में लिखा था, जो वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे के दीपावली अंक में प्रकाशित हुआ था। तो आइए बाबा की यह अगाध लीला सुनाते हुए आपको साईं दरबार के दर्शन भी कराता हूँ।
उन्नीस सौ पचास के दशक की शुरुआत हो रही थी। ये एक ऐसा समय था जब मुंबई में बहुत कम लोग बाबा की दिव्यता, उनकी आध्यात्मिक शक्ति और Shirdi के पवित्र वातावरण के बारे में जानते थे। यातायात तथा संचार माध्यमों के अभाव के दौर ने जैसे sai baba के अलौकिक प्रकाश की चमक को अवरुद्ध कर दिया था। हालांकि इसके बावजूद तब के बॉम्बे में एक परिवार था जो बाबा की शक्तियों के बारे में, उनकी महत्ता के बारे में जानता था। वो था नंदिनी कांबले जी का परिवार। उनके घर के प्रार्थना कक्ष में बाबा की एक तस्वीर स्थापित थी। उन्हें भरोसा था कि मुश्किल समय में बाबा की दिव्य उपस्थिति उनकी सहायता कर सकती है। नंदिनी कांबले के पिता जब केवल छह साल के छोटे बच्चे थे, तब वर्ष उन्नीस सौ पंद्रह में अपने चाचा के साथ वे पहली बार Shirdi आए थे। तब उन्हें बाबा के चरण स्पर्श करके उनके आशीर्वाद प्राप्त करने का सुअवसर मिला था। तभी से नंदिनी जी के पिता बाबा के साथ जुड़े थे। एक शाम नंदिनी के पिता के एक मित्र उनके घर आए। उन्होंने बताया कि वे कुछ ही दिनों में Shirdi जा रहे हैं और पूछा कि क्या नंदिनी के माता-पिता उनके साथ जाना चाहेंगे। उस मित्र ने उन्हें Shirdi यात्रा के लिए आमंत्रित करते हुए यह विश्वास भी जताया कि अगर वे Shirdi चलते हैं तो क्या पता बाबा के आशीर्वाद से नंदिनी की मां का आर्थराइटिक पेन, जोड़ों का दर्द भी गायब हो जाएगा। नंदिनी के परिवार को यह विचार बहुत पसंद आया। साईं के पवित्र धाम में जाने की संभावना पर परिवार में बड़ा उत्साह था, लेकिन इस उत्साह के बावजूद नंदिनी के पिता के मन में होने वाले खर्चे को लेकर, पैसों की न्यूनता को लेकर असहायता का भाव था, विवशता थी, क्योंकि वे बड़े से परिवार में कमाने वाले इकलौते व्यक्ति थे।
लेकिन बाबा की कृपा रहस्यमय तरीके से काम करती है। उनकी दया और उदारता हमेशा विस्मित कर देती है। उनके नियोजित प्रस्थान से दो दिन पहले जब नंदिनी के पिता काम से घर लौट रहे थे तो उसी समय पीछे से एक पारसी सज्जन तेजी से उनके पास आए और बोले कि सर, आपकी जेब से आपका बटुआ गिर गया है, कृपया इसे उठाए। उन्होंने पीछे मुड़कर जमीन पर गिरा हुआ बटुआ देखा और जवाब दिया कि यह उनका नहीं है। फिर भी उस पारसी सज्जन ने जोर देकर कहा कि उसने इसे उनकी जेब से ही गिरते हुए देखा है और ऐसा बताकर वो वहां से निकल गए। अंत में नंदिनी के पिता ने वो बटुआ उठाया और घर चले आए। घर लौटकर उन्होंने वो बटुआ अपनी पत्नी को सौंप दिया। जब उसे खोला तो उसमें ठीक साठ रुपए मिले, जो कि उनके तथा उनकी पत्नी के Shirdi जाने के लिए रेल के किराए की आवश्यक राशि थी। उन्होंने हैरत भरी आंखों से एक दूसरे की ओर देखा और जान गए कि बाबा ने उन्हें किराया दे दिया है। वे जान गए कि ये बाबा ने ही उनकी ओर से हस्तक्षेप किया था, उन्हें अपने पवित्र निवास की यात्रा करने के लिए साधन प्रदान किया था और इसलिए वे Shirdi की यात्रा पर निकल पड़े। यात्रा जादुई थी, मानो बाबा का दिव्य हाथ हर कदम पर उनका मार्गदर्शन कर रहा हो। Shirdi पहुंचने पर वे बाबा की उपस्थिति की उज्जवल आभा में डूब गए। नंदिनी की मां का आर्थराइटिक पेन भी ठीक हुआ और वे दोनों आस्था और विश्वास के भाव से गदगद हो गए थे। लेकिन बाबा की लीला यहीं खत्म नहीं हुई। जब कामले दंपति घर लौट रहे थे तो नंदिनी की मां को बाबा की आरती की पुस्तक श्री साईनाथ सगुणोपासना चाहिए थी, लेकिन उन्हें ये जानकर बड़ी निराशा हुई कि ये पुस्तक अभी स्टॉक में नहीं है और यह अभी मुंबई में भी बुक स्टॉल्स पर उपलब्ध नहीं है। फिर भी बाबा की कृपा तो अपरंपार है। उनके Shirdi लौटने के कुछ ही दिनों बाद डाकिए ने उनके दरवाजे पर एक पार्सल पहुंचाया। जब उन्होंने उसे खोला तो उसमें उन्हें वही साईनाथ सगुणोपासना नाम की आरती की पुस्तक मिली जिसकी उन्हें तलाश थी। सामने का पता उनका था, लेकिन भेजने वाले का नाम नहीं लिखा था। बस Shirdi का पोस्टमार्क साफ दिख रहा था। नंदिनी के पिता ने अपने घर का पता किसी को नहीं बताया था, इसलिए उन्होंने मान लिया कि ये बाबा ने भेजा है, क्योंकि वे दिल से जानते थे कि बाबा ने एक बार फिर उनकी ओर से हस्तक्षेप किया है और उन्हें अपनी कृपा का एक अनमोल उपहार प्रदान किया है। नंदिनी कामले जी के परिवार ने इस पुस्तक को आज भी बाबा के दिव्य प्रसाद के रूप में संजो कर रखा है, जो कि साईं के प्यार और आशीर्वाद का एक वास्तविक अनुस्मारक है। साईं भक्त नंदिनी कामले जी का वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे के साई प्रसाद मैगजीन में प्रकाशित हुआ ये अनुभव बाबा की असीम दया और उदारता का प्रमाण है। कामले परिवार की बाबा में आस्था और साईं की अगाध लीला के उनके अनुभव साबित करते हैं कि साईं अपने भक्तों के लिए हर स्थिति, हर क्षण मौजूद रहते हैं। आप तमाम Sai Ke Diwanों को साईं भक्तों के ये अनुभव सुनाकर बाबा की ब्लेसिंग्स और उनकी दिव्यता का बखान करने में मुझे बड़ा ही आनंद आता है, बड़ी खुशी होती है, क्योंकि बाबा का आशीर्वाद रिमझिम बरसती बारिश की तरह है जो हमारे विश्वास की जड़ों को पोषित करता है और हमें अधिक मजबूत और दृढ़ बनने में मदद करता है। बाबा की दिव्यता एक प्रकाश स्तंभ की तरह जीवन के तूफानों में हमारा मार्गदर्शन करती है, घने कोहरे के बीच हमारे पथ को आलोकित करती है और हमें सुरक्षित रूप से किनारे तक ले जाती है, हमारी आत्मोन्नति का मार्ग प्रशस्त करती है। बाबा का आशीर्वाद गर्मी के झुलसाते दिन में ठंडी हवा की तरह होता है जो थके हुए आत्मा को राहत और आराम देता है। जलती धूप में ठंडे पानी की तरह हमें तरोताज़ा कराता है और मुरझाई रूह को फिर से नवचेतना से भर देता है। बाबा की दिव्यता एक दर्पण की तरह है जो हमारी अंतरतम इच्छाओं और आकांक्षाओं को प्रतिबिंबित करती है, दर्शाती है, जो हमें हमारे वास्तविक उद्देश्य के साथ संरेखित करने में मदद करती है। बाबा का आशीर्वाद एक नदी की तरह है जो प्रेम और करुणा के जल से अंतहीन रूप से बहती है और हमारी आत्मा की अशुद्धियों को दूर करती है, हमारे विश्वास को पुनर्स्थापित करती है। बाबा की दिव्यता किसी सर्द रात में तपते अलाव की तरह है, जब इसकी सबसे अधिक आवश्यकता होती है तो ये हमें आराम और गर्माहट प्रदान करती है। जब हम अकेले या परेशान महसूस करते हैं तो बाबा का आशीर्वाद किसी प्रियजन के, किसी अपने के गर्म आलिंगन की तरह होता है जो हमारे व्याकुल मन को सुकून देता है। बाबा की दिव्यता पहाड़ की तरह मजबूत और अपरिवर्तनीय है जो हमारे विश्वास को टिकने के लिए एक स्थिर आधार प्रदान करती है। बाबा का आशीर्वाद एक चमत्कार की तरह है जो सभी तर्क वितर्कों को धता बताकर हमें असंभव में विश्वास करने का साहस देता है। बाबा की दिव्यता एक सिम्फनी की तरह है जो हमारे हृदय को सुमधुर संगीत से भर देती है और हमें आत्मोन्नति की वांछित ऊंचाइयों तक पहुंचा देती है। बाबा की दिव्यता एक कुंजी की तरह है जो आध्यात्मिक ज्ञान और समझ के द्वार खोलती है। बाबा का आशीर्वाद एक लकी चार्म की तरह है जो हमारे प्रयासों में सौभाग्य और सफलता लाता है। बाबा की दिव्यता आशा की किरण की तरह है, जो निराशा की गहराइयों में घोर अंधेरे के बीच यकायक चमक कर हमारी अनिश्चित दुनिया में रोशनी लाती है और हमें याद दिलाती है कि हमेशा आगे बढ़ने का एक रास्ता होता है। आप सभी साईं के दीवानों के जीवन साईं की दिव्यता के प्रकाश से दीप्तिमान हो और बाबा की ब्लेसिंग्स आप पर निरंतर बरसती रहे, यही मैं कामना करता हूँ। इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। शिरडी साईं दरबार से अगर आप कुछ मंगाना चाहते हैं तो हमारी Sai Ke Diwane डॉट कॉम इस वेबसाइट से आप आसानी से मंगा सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखें। ओम साई राम।